साथियों, हमारे exports से हमारी economy को मैक्सिमम लाभ हो, इसके लिए हमें देश के भीतर भी सीमलेस और हाई क्वालिटी सप्लाई चेन का निर्माण करना है। इसके लिए हमें एक नए रिश्ते, नए साझेदारी बनाने की जरूरत है। मेरा सभी एक्सपोर्टर्स से आग्रह है कि वो हमारे एमएसएमईज, हमारे किसान, हमारे मछुआरों के साथ पार्टनरशिप को मजबूत करें, हमारे स्टार्टअप्स को प्रमोट करें। हमारे कई एक्सपोर्टर्स होंगे, शायद आज स्टार्टअप की दुनिया में हमारी युवा पीढ़ी कितना बड़ा दुनिया को दे सकती है उससे परिचित नहीं होंगे। हो सके तो एक दिन हम कॉमर्स मिनिस्ट्री initiative लें, हमारे स्टार्टअप्स, हमारे एक्सपोर्टर्स, हमारे इन्वेस्टर्स, उनका एक जॉइंट वर्कशॉप हो, एक दूसरे की ताकत का परिचय हो, दुनिया के मार्केट का परिचय हो। हो सकता है हम बहुत कुछ कर सकते हैं। हम उन्हें सपोर्ट करें। जहां तक क्वालिटी और एफिशिएंसी का सवाल है, तो हमने अपनी दवाओं, अपनी वैक्सीन्स, इसके मामले में ये दुनिया में हम सिद्ध कर चुके हैं। टेक्नोलॉजी के बेहतर उपयोग से हम क्वालिटी कैसे बेहतर कर सकते हैं, इसका एक और उदाहरण है हमारा हनी सेक्टर। मैं उदाहरण छोटे इसलिए दे, दे रहा हूं कि छोटी-छोटी चीजें भी कितनी बड़ी ताकत के साथ खड़ी हो सकती है। इसलिए मैं आपके सामने हनी का उदाहरण दे रहा हूं। हनी की क्वालिटी सुनिश्चित करना, इंटरनेशनल मार्केट में उसकी पहचान बढ़ाने के लिए अनिवार्य था। हमने हनी की टेस्टिंग के लिए टेक्नोलॉजी आधारित एक नया टेस्ट इंट्रोड्यूस किया। रिजल्ट ये मिला कि पिछले साल हमने लगभग 97 मिलियन डॉलर का हनी एक्सपोर्ट किया। क्या हम ऐसे ही फूड प्रोसेसिंग, फ्रूट्स, फिशरीज को लेकर नए इनोवेशन नहीं कर सकते? आज दुनिया में होलिस्टिक हेल्थ केयर का वातावरण बना हुआ है, बैक टू बेसिक का वातावरण बना हुआ है। हमारे योग के कारण भारत की तरफ इस दिशा में देखने का कारण बना है। ऐसे में हमारी ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर प्रोडक्ट जो है उसका एक दुनिया में बहुत बड़ा मार्केट की संभावना है। हमारी ऑर्गेनिक चीजों को हम किस प्रकार से प्रमोट करें? फ्रेंड, ये समय ब्रांड india के लिए नए लक्ष्यों के साथ नए सफर का है।
ये समय हमारे लिए क्वालिटी और रिलायबिलिटी की नई पहचान स्थापित करने का है। हमें ये प्रयास करना है कि दुनिया के कोने-कोने में भारत के हाई वैल्यू एडेड प्रोडक्ट, क्योंकि अभी आया विषय कि वैल्यू एडेड चीजों की तरफ हमें बल देना पड़ेगा, हमें हमारी हर चीजों में निरंतर वैल्यू एडिशन करते जाना पड़ेगा। उसको लेकर हमें एक स्वाभाविक डिमांड पैदा हो, ये हमें कोशिश करनी चाहिए। मैं इंडस्ट्रीज को, सभी निर्यातकों को भी आश्वस्त करता हूं कि सरकार आपको हर प्रकार से सपोर्ट देगी।